क्या आप भी कंफ्यूज्ड हैं कि ETF trading या फिर investing में से कौन सा बेहतरीन है और आपको क्या करना चाहिए? आपने इन दोनों को ट्राई कर लिया पर क्या रिजल्ट फिर भी अच्छे नहीं मिल पा रहे हैं? तो आज की ये इंफॉर्मेटिव वीडियो खास आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे कि ETF trading versus investing में क्या सही है और किसमें मिलते हैं अधिक रिटर्न्स। अब इन दोनों में से जो भी बेस्ट होगा उसके लिए क्या अप्रोच होगा जिससे आप अपने रिटर्न्स को मैक्सिमाइज कर सकते हैं, ये भी समझेंगे इस वीडियो के अंत में। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। देखिए, ETF में आप चाहे ट्रेड करें या फिर इन्वेस्ट, आपके लिए दो चीजों को समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये पूरी तरह से आपसे ही जुड़ी हुई है। तो पहला है आपका फाइनेंशियल गोल। इसका मतलब आपको ट्रेडिंग करनी है या फिर investing, वह आपका गोल ही डिसाइड करेगा, जिसके हिसाब से आप तय करें कि वह शॉर्ट टर्म है, मीडियम टर्म है या फिर लॉन्ग टर्म है। फिर सबसे बड़ा फैक्टर है रिस्क टॉलरेंस, यानी आप कितना जोखिम ले सकते हैं। तो इन दोनों फैक्टर्स के बारे में हम इस वीडियो के दौरान बात करते रहेंगे, जिससे कि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। सबसे पहले बात करेंगे ETF investing की, जिसे एक प्रकार से पैसिव तरीका माना जा सकता है, जहां पर आपने एक बढ़िया ETF में अपने गोल्स को देखते हुए इन्वेस्ट कर दिया और जो भी उस ETF के अंडरलाइंग इंडेक्स के रिटर्न्स होंगे आपको उसी तरीके के रिटर्न्स मिल जाएंगे। ETF investing उनके लिए है जो अधिक रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं और बाई एंड होल्ड की स्ट्रेटजी अपनाना चाहते हैं। पर यहाँ काफी लोग होंगे जिनमें इतना पेशेंस नहीं होता है कि वह एक या दो साल का वेट करें, तो उनके लिए ETF investing नहीं है। अगर आप ETF में इन्वेस्ट करने वाले हैं तब आपको डिसिप्लिन्ड अप्रोच रखनी होगी। तो अब तक आप समझ गए होंगे कि ETF investing के क्या फायदे हैं। देखिए, ETF investing की बात करें तब ट्रेडिंग की अपेक्षा इसमें चार्जेस कम लगते हैं, क्योंकि आपके नंबर ऑफ ट्रेड्स कम हो जाते हैं। ETF में लॉन्ग टर्म investing की अपेक्षा रिस्क भी कम हो जाता है। अब एक सबसे बड़ा फायदा यह है कि ETF investing काफी टैक्स एफिशिएंट भी होता है, क्योंकि अगर आप एक साल से ऊपर होल्ड करते हैं तब आपको अपने कैपिटल गेन्स पर कम टैक्स देना पड़ता है। ETF investing के दौरान आपको मानसिक शांति भी मिलती है, क्योंकि आपको लगातार मार्केट को ट्रैक नहीं करना पड़ता। नए इन्वेस्टर्स के लिए ETF investing वरदान है, क्योंकि इसमें आपको टेक्निकल एनालिसिस जैसा कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट सीखने की जरूरत नहीं होती और आप केवल बेसिक फंडामेंटल सीख कर ही ETF investing की शुरुआत कर सकते हैं। इस चैनल पर हमने ETF investing के बेसिक्स को काफी डिटेल में कवर किया है। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं तब ETF investing वाली प्लेलिस्ट को देखना ना भूलें। तो अभी तक आप लोगों को लग रहा होगा कि अगर कोई ETF में निवेश कर रहा है तब सब चंगासी और कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर ऐसा नहीं है। तो ETF investing के कुछ नेगेटिव्स भी हैं, जैसे तो मैंने काफी सारे लोगों से बात करी और उनके हिसाब से ETF investing बोरिंग है, यानी इसमें कोई थ्रिल नहीं है। तो अगर आपके विचार भी कुछ ऐसे ही हैं और आपको थ्रिल और एक्साइटमेंट चाहिए तब पैसिव investing आपके लिए नहीं है। कई लोग कहते हैं कि उनका टारगेट गोल का समय कम है और उन्हें रिटर्न्स बनाने की जल्दी है, तो ऐसे लोगों के लिए ETF investing नहीं है, क्योंकि इसमें आपको बढ़िया रिटर्न्स पाने के लिए समय तो थोड़ा देना ही होगा। अब कुछ का एक बड़ा यूनिक ऑब्जर्वेशन ही है कि कई कई बार तो ETF भी अपने इंडेक्स से नीचे रिटर्न्स दे सकता है, तो क्यों ना एक्टिव ट्रेड करके अपने ट्रेड को मैक्सिमाइज किया जाए। ऐसा हो सकता है और नहीं भी, जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं, तो बने रहे हमारे साथ। अब आइए बात करेंगे ETF trading के बारे में, जो एक एक्टिव अप्रोच है। अगर आपने स्पाइडरमैन मूवी देखी है तो उसमें पीटर पार्कर के अंकल कहते हैं with great powers comes great responsibilities. तो इसी बात को अगर ETF trading के रिस्पेक्ट में देखें तब with ETF trading comes great volatility. तो भैया अगर आप वोलेटिलिटी यानी उतार चढ़ाव से दोस्ती करना चाहते हैं तब welcome to ETF trading, जहां पर आपको शॉर्ट टर्म में यूनिट्स को बाई सेल करना होता है। अब ये ट्रेडिंग इंट्राडे भी हो सकती है या फिर स्विंग या फिर पोजिशनल, जो एक से तीन महीने या उससे अधिक भी चल सकती है। पर अगर आप ये देख करके ETF trading में घुस जा रहे हैं कि बस अब तो कल से ही डेली इनकम शुरू हो गई, तब आपको एक स्टेप पीछे लेकर के वापस से सोचना चाहिए। ठीक है, अगर आपको ट्रेडिंग का सब कुछ पता है तब आप प्रॉफिट्स बना सकते हैं, पर कई बार इसमें लॉस भी लेना पड़ता है, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपको कहीं से पता चला कि फला स्ट्रेटजी का यूज करके आप एक महीने में ही करोड़पति हो जाएंगे, तब यहाँ पर विशेष सतर्कता बरतें। ऐसा ना हो कि ETF trading करते करते आपका मूलधन ही साफ होने लगे। तो क्या लगता है कि ETF ट्रेड करने का कोई फायदा है? जी हाँ है। मैंने अपने पिछले 18 सालों के स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग एक्सपीरियंस से यह समझा है कि भाई स्टॉक ट्रेडिंग के कंपैरिजन में ETF trading अधिक सेफ है। हाँ, रिटर्न थोड़ा कम जरूर होता है पर सेफ्टी अधिक है। देखिए, stock trading versus ETF trading के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बन सकती है, अगर आप कमेंट करेंगे तब मैं उसे लेकर के आऊंगा। जहां पर कोई स्टॉक जीरो भी हो सकता है पर ETF नहीं होगा, क्योंकि वह स्टॉक्स का बास्केट होता है और उस पर कोई कॉर्पोरेट न्यूज या अर्निंग का असर नहीं होता है। इसीलिए ETF ट्रेड करके शॉर्ट टर्म में भी रिटर्न्स बनाए जा सकते हैं। आप सेक्टर्स को देखते हुए तरह-तरह के ETFs को खरीद बेच सकते हैं अपनी ट्रेडिंग के दौरान और अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। पर जैसे ही आप ETF trading को चुनते हैं, आपको समझना होगा कि ETF trading के दौरान आपको काफी उतार चढ़ाव झेलना होगा और आपको कॉन्स्टेंटली मार्केट को भी ट्रैक करना होगा, जिसका मतलब है कम मानसिक शांति। दूसरा, कोई भी ETF में आप ऐसे ही ट्रेड नहीं ले सकते, बल्कि आपको उसकी लिक्विडिटी पर विशेष ध्यान देना होगा और अगर नहीं ध्यान दिया तब आप ट्रेड में फंस जाएंगे। आपको परफेक्ट ट्रेड लेने के लिए एक परफेक्ट स्ट्रेटजी के तहत ही काम करना होगा और इसे ही केवल अपने मन से कभी भी खरीद लिया या फिर कभी भी बेच दिया तो ऐसा नहीं चलेगा। जहां पर ETF investing में आपको अधिक चीजों पर ध्यान नहीं देना होता है, पर ETF trading के लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस तो आना ही चाहिए, ये मस्ट है। वैसे अगर आप बेसिक टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तब हमारा ब्लॉग जरूर पढ़ें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ETF trading के दौरान आपको अधिक ट्रांजैक्शन चार्जेस लग जाएंगे जो ओवरऑल रिटर्न्स पर प्रभाव डालेंगे। आपको ETF trading के लिए शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स लगेगा जो थोड़ा अधिक ही रहेगा as compare to ETF investing. अब बात आती है कि इन दोनों में से आपके लिए क्या बेस्ट है। तो देखिए, ये दोनों ही बेस्ट हैं अपनी अपनी जगह पर, और आपको समझना होगा कि आप कहां पर स्टैंड करते हैं। जहां पर एक और ETF trading में जल्दी प्रॉफिट्स हो सकते हैं, पर उसके लिए चाहिए टेक्निकल एक्सपीरियंस और रिस्क मैनेजमेंट स्किल्स। यानी ETF trading के लिए आपको पहले स्टॉक मार्केट का थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए और ये पहली बार के इन्वेस्टर्स के लिए नहीं है। ETF investing जो है वह ट्रेडिंग की तुलना में थोड़ी आसान है क्योंकि ये पैसिव है और इसमें आपको बहुत कुछ नहीं करना होता है। ये काफी कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है, पर हाँ, आपको इसमें छोटे गिरावट से घबराना नहीं है और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। बात करें कि इन दोनों में रिटर्न्स किसमें अधिक बनेंगे, तो इसमें थोड़ा मतभेद हो सकता है। कुछ एक्सपर्ट्स को trading में अधिक फायदा होता है तो कुछ को investing में, पर मेरा मानना है कि लोगों को थोड़ा एक्सपीरियंस लेने के बाद में trading प्लस investing का कॉम्बो ट्राई करना चाहिए, जिसमें वाकई इन दोनों इंडिविजुअल्स की अपेक्षा अधिक रिटर्न्स मिलेंगे आपको। तो अब तक आप समझ गए होंगे कि मेरा अप्रोच क्या होने वाला है। जी हाँ, वह है ETF investing plus trading. मैं समय-समय पर अपने चैनल पर इन स्ट्रेटजीज के बारे में डिस्कस भी करता रहता हूँ। तो मेरे कुछ रूल्स हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। मान लें मेरे पास 100 रुपए हैं, तब मैं 70 रुपए investing और 30 रुपए trading को दूंगा। हालांकि शुरुआत 90-10 से करी जा सकती है। अब यहाँ पर investing की बात तो मैं नहीं करूंगा, पर हाँ, trading में जो भी पैसा आता है उसके लिए लगातार सेक्टर्स के ऊपर काफी रिसर्च करनी पड़ती है। मैं ETF में कभी भी इंट्राडे या शॉर्ट टर्म ट्रेड्स नहीं करता और आमतौर पर वह स्विंग ट्रेड्स होते हैं जो एक वीक से लेकर के 3-4 महीने तक भी जाते हैं। हालांकि मैं स्टॉक्स में भी डायरेक्ट स्विंग ट्रेड लेता हूं, पर ETF में विनिंग एफिशिएंसी अधिक है। तो कैसे कर सकते हैं आप बेस्ट ETF investing या फिर trading? उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा ये दो इंफॉर्मेटिव वीडियो जिसे आप जरूर देखें।